नमस्कार साथियों 2019 का ये आखरी सत्र है और ये बहुत महत्वपूम्ट सत्र भी है क्योंकि राजसभा का ये 250 वा सत्र है 250 सत्रों की अपनी कियात्रा का बहुती प्रेडक्स मृत्यों के साथ राजसभा का 250 वा सत्र प्रारंब हो रहा है उसी प्रकार से इसी सत्र के दर्म्यान 26 तारीक को हमारा सम्मिधान दिवस है जबकि हमारे सम्मिधान के 70 साल हो रहे है ये सम्मिधान देश की एक्ता अखंडिता भारत की विवित्ता भारत के इस सौंदरियों को अपने में समेटे हुए है और देश के लिए वो एक चालक उर्जा शक्ती है तो सम्मिधान के 70 साल अपने आप में इस सदन के माध्यम से देश वाच्वों के लिए भी एक जागरूती का अवसर बन सकता है पिछले दिनों करिब करिब सभी दल के नेताओं से मिलने का मुका मिला है और यह सत्र भी जैसे पिछली बार नई सरकार बनने के बार सभी दलों के सहयोग के कारण सभी मान्य सांसदों के सहयोग के कारण हर किसी की सक्रिय सकारात्पक भुमिका के कारण गत्सत्र अभूत पुर्व सिद्धियों से भरा हुआ था और ये मुझे सार्वजेनिक रूप से गर्व से कहना चाहिए कि ये सिद्धी सरकार की नहीं होती है ये सिद्धी ट्रेजरी बैंच की नहीं होती है ये सिध्धी पूरे सदन की होती हैं और सभी सांसद उसके हकदार होते हैं और इसलिए मैं फिर एक बार सकारात्मक, सक्रिय भूमिकां के लिए सभी सांसदों का आभार व्यक्त करता हूँ और आशा करता हूँ ये सत्र भी देश के विकास की यात्रा को देश को गती देने में दुनिया जिस तेजी से आगे बढ़ रही हैं उसके साथ कदम मिलाने का सामर्थ हम अमारी संसत से में भी प्रगट करें हम सभी मुद्दों पर खूल करके चर्चा चाहते हैं उत्तम से उत्तम बहस हो ये आवशक है बाद हो विवाद हो समवाद हो हर एक कोई अपने बुद्दी शक्ति का प्रचूर मात्रा में उप्योग करें और सदन की चर्चा को समर्थ बनाने में योगदान दें और उससे जो अमरत निकलता है वो देश के उजवल भविश के लिए काम आता है तो इन सभी सांसदों को शुब कामनाई देते हुए आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं लग्याद करता है